Hello everyone, this is Ashwani Kumar. आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने आया हूं एक बड़ा प्यारा सा topic, that is conditional. Conditional जो है वो स्पोकन इंग्लिश के लिए और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए और भी सारे चीज़ों के लिए इंग्लिश जहाँ जहाँ पूछा जाता है और जहाँ जहाँ इंग्लिश का यूज है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रयोग होता है। फैन ऑन कर दीजिए, थोड़ा फैन, फैन ऑन कर दीजिए, ठीक है। हाँ, तो कंडीशनल जो सेंटेंस है वो हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और इस चीज़ पे फोकस करना है कि कंडीशनल हमें किस तरीके से पढ़ना है और कंडीशनल बेसिकली होता क्या है। तो सबसे पहला टॉपिक हम लोग ये समझते हैं, व्हाट इज कंडीशनल। कंडीशनल क्या होता है। हम लोग टॉपिक को इस तरीके से पढ़ेंगे, व्हाट इज कंडीशनल, है ना। हम लोग पहला पॉइंट ये पढ़ेंगे, उसके बाद टाइप्स ऑफ कंडीशनल, है ना, और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, है ना, general view of conditional, general view of conditional, conditional. और इसके बाद हम लोग, अगर आप कॉम्पिटिटिव परीक्षा को लेकर के तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच भी बताएंगे, ठीक है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा और ज्ञान अगर आपको चाहिए, आपको सीखना है कंडीशनल, तो आपको थोड़ा सा समय तो देना ही होगा, क्योंकि पढ़ाई का कोई शॉर्टकट ट्रिक नहीं होता है। ध्यान दीजिएगा, कंडीशनल किसे कहते हैं। कंडीशनल में एक शब्द छुपा हुआ है and that is condition. Condition का मतलब होता है शर्त, कंडीशन का मतलब होता है शर्त, ओके। अगर किसी भी शब्द में ए लग गया तो वो एडजेक्टिव बन जाता है and that is a kind of adjective. ये एक एडजेक्टिव है कंडीशनल। तो इसमें जो भी चीजें होंगी कंडीशनल में वो सारा का सारा शर्त पे बेस्ड होगा। अगर किसी भी शर्त का बात किया जाए तो फोकस करना मेरी बात पे, अगर किसी भी शर्त का बात किया जाए तो कोई भी शर्त जो होता है वो ऐसे होता है, आप कोई काम करते हो, कोई एक्शन करते हो और उस एक्शन का रिजल्ट होता है। जैसे मैं आपके सामने एक बात बोलता हूं कि यदि मैं, यदि मैं आपसे मिलूंगा तो मैं आपको गिफ्ट दूंगा। तो गिफ्ट देना, फोकस करना मेरी बात पे, गिफ्ट देना जो है वो रिजल्ट है किसका, मिलने का। अगर हम आपसे मिलेंगे तो हम आपको गिफ्ट देंगे। दूसरा बात, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो कंडीशनल आपको क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। तो कंडीशनल क्लियर होना, कंडीशनल का समझ में आना किस चीज पे डिपेंड कर रहा है? डिपेंड कर रहा है हमारा इस वीडियो को देखने पे मतलब ये कि हमारा इस सेंटेंस में एक एक्शन है तो दूसरा रिजल्ट है, एक एक्शन है तो दूसरा रिजल्ट है। गौर करना, वीडियो देखना एक्शन है और इसका जो रिजल्ट होगा वो समझ में आना। यदि मैं बाजार जाऊंगा तो मैं आपके लिए मिठाई लाऊंगा, मिठाई लाना रिजल्ट है और बाजार जाना एक्शन है। मतलब एक एक्शन है और दूसरा रिजल्ट है। तो एक्शन और रिजल्ट से मिलकर के कौन बना होता है? CONDITIONAL SENTENCE बना होता है। दूसरा पॉइंट ये समझना है हम लोगों को कि ये जो कंडीशनल वर्ड होता है इसमें क्या होता है कि हमारा एक कंजंक्शन होता है। इस कंजंक्शन को हम अपने भाषा में इस चैप्टर के अंतर्गत बोलेंगे कंडीशनल वर्ड। इसको हम लोग क्या कहेंगे? कंडीशनल, कंडीशनल वर्ड कहेंगे। इसे हम क्या कहेंगे? कंडीशनल वर्ड। क्यों कंडीशनल वर्ड कहेंगे? आपके सामने मैं एक हिंदी सेंटेंस लिखता हूं, यदि वह आएगा तो मैं यहां से चला जाऊंगा। यदि वह आएगा तो मैं यहां से चला जाऊंगा। यदि वह आएगा तो मैं यहां से चला जाऊंगा। गौर करो, इस सेंटेंस में दो सेंटेंस है। एक सेंटेंस है वह आएगा और एक सेंटेंस है मैं यहां से चला जाऊंगा। ये सेंटेंस में क्या है? एक्शन है, बोलो है कि नहीं? और ये सेंटेंस में क्या है? रिजल्ट। मतलब अगर ये बंदा आया तो ये चला जाएगा। अच्छा, एक और शब्द है, ये शब्द है कंडीशनल वर्ड। क्या है? कंडीशनल वर्ड। चेयर को साइड करो यार। ये क्या है हमारा? कंडीशनल वर्ड। अब गौर करना मेरी बात को, कंडीशनल वर्ड, एक्शन और रिजल्ट, यही तीन चीज होता है हमारा CONDITIONAL SENTENCE में। मैं आपको डेफिनेशन नहीं बताऊंगा, रेगुलर क्लास नहीं चल रहा है, यहाँ पे मैं सिखाने के लिए आ रहा हूं। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा the sentence that shows condition, uh, having action and result combined with a conditional word is called CONDITIONAL SENTENCE, ऐसा मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो चलें आगे, तो आगे चलते हैं हम लोग। यदि वह आएगा तो ये वह आएगा एक्शन हो गया, मैं यहां से चला जाऊंगा रिजल्ट हो गया। लेकिन इन दोनों को जोड़ करके कौन रखा हुआ है? ये वाला शब्द, ये वाला और ये वाला शब्द, ये दोनों जो है वो जोड़ करके रखा हुआ ये दोनों सेंटेंस को। तो आप उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो मैंने यहाँ पे कंजंक्शन लिखा है ये बेसिकली कौन है, ये जो कंजंक्शन है वो ये, ये है, और ये हमारा एक्शन हो गया और ये हमारा रिजल्ट हो गया।
ठीक इसी तरीके से हमें इंग्लिश में समझना है, अंग्रेजी भाषा में समझना है, तो आपको चीजें आसानी से क्लियर होगा। तो कंडीशनल कहते हैं किसको है? एक ऐसा सेंटेंस जिसमें काम हो और उस काम का रिजल्ट भी साथ-साथ दिया हुआ हो। जैसे यदि मैं तुमसे मिला तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। यदि मैं तुमसे मिला तो मिलना काम हो गया और जान से मारना हमारा ये रिजल्ट हो गया, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये वाला बात समझ में आ गया होगा आपको। Conditional, what is conditional? Conditional मतलब एक ऐसा सेंटेंस जिसमें एक्शन और रिजल्ट दोनों साथ में हो और वो एक शब्द से जुड़ा हुआ होता है, वो पार्ट्स ऑफ स्पीच के अकॉर्डिंग कंजंक्शन होता है, लेकिन हम लोग उसको अपने भाषा में बोलते हैं कंडीशनल वर्ड, ताकि चीजें समझ में आए। अगर मैं बोलूं यदि, तो यदि हमारा क्या है? कंडीशनल वर्ड, लेकिन इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? कंजंक्शन। मैं बोलूंगा आप परीक्षा में पास हो जाओगे बशर्ते आप कड़ी मेहनत करो, तो परीक्षा में कब पास होंगे? जब हम कड़ी मेहनत करेंगे। तो कड़ी मेहनत हमारा क्या हो गया? एक्शन। परीक्षा में पास होना हमारा क्या हुआ? रिजल्ट। और फोकस करो।